कि नमस्कार फ्रेंड्स कि लंग बैली में आप सरी का स्वागत है बैंकर वी ओल इन लंबैली है कैसे हैं आप आशा करता हूं कि आप सारे पुछलमंगर होंगे ठीक है चले आज का जो टॉपिक है हमारा आज का टॉपिक हमारा हुए जिसका नाम है इंडियन इस्ट्री भारत अगर भारतिय इतिहास के बारे में अगर थोड़ी सी बाते करें तो कई सारे लोगों की मिध्याएं हैं मिध्याएं ऐसे कि सर्थ यह सब्जेक्ट पढ़ते समय हमें नीद आती है हमें बोरी टाइप का लगता है और यह क्यों जरूरी है हमें आज तक समझ में नहीं आया कि आयोग इससे कोशन क्यों पूसता है हमें नहीं समझ में आया कि बार बार आयोग इससे क्यों कोशन पूसता है और बहुत सारे एक्जाम में इसको लिकित परिछा के रूप में भी मतलब रिटेन एक्जामिनेशन के रूप में भी लेने लगे ऐसा क्यों क्यों नहीं बात कर क्यों नहीं लें आज हां अपने कंट्री को मतलब अपने भारत को तीन नामों से जानते हैं एक इंडिया कि इंडिया जानते ना ठीक है देन उसके बाद भारत फिर उसके बाद हिंदुस्तान ये तीन सग्द एक ही देश के कैसे आए ये तीन सग्द एक ही देश के कैसे आए हम थोड़ा सा समझते हैं कि इंडिया भी हमी लोग बोलते है भारत भी हमी लोग बोलते हैं और हिंदुस्तान भी हमी लोग बोलते हैं इन सब के पीछे इनकी एक हिष्ट्री है इनका एक इतिहास है तो थोड़ा सा समझते हैं कि हर एक विसे को समझने के लिए उस सब्जेक्ट की उस विसे की विसे बस्तु तयार हो तो हमें वो सब्जेक्ट वो भी सब्सक्राइब वो अच्छे से समझ पाते हैं ठीके बैद अंडर्स्टेंट कर पाते हैं तो में चीज है कि यह वर्ड जो दिख रहा है आपको यह वाला वर्ड हिस्ट्री इतिहास इसकी उत्पक्तिक ऐसे होई है मतलब ओरिजिन मतलब ओरिजिन ओर इसका हिस्ट्री तो हम थोड़ा सा बात करते हैं कि ग्रीक और लैटें यह हम सभी ने बहुत बाहर देखा होगा हर ख्रीड बुक में हरे बिशेबस्तु में ने लेखा होगा क्या यह वर्डव मारे सामने हमेसा आते हैं ग्रीक AOR email कि वॡ़्अ कि यह व leider भावटलम और जेटें इस वर्ट को हम ग्रीग मार्थ तो ग्रीग में इन्हें सिटोरिया बोला गरीग मासा में ग्रीग की लोगोंत यस वर्ट इसस सब्जेट को हिस्टोरिय मोला जिस हिस्टोरिया का मतलब होता है फानडिंक आउट अगर हिंदी में में भोलें हिंदी में उगने ज्किर को अब कामको यह पता है कि जैसे जैसे हम पात को चलते जाते हैं, हमारे roots भी बैसे बैसे ही बदलते रहते हैं यह तो हमें पता है, अब बात करते हैं, यह तो Greek की बात है बात करते है Latin में, तो Latin में बोलते है history, जिसे हम आज भी बोलते हैं तो मैं कह सकता हूँ जो history सब्द है वो एक Latin भासा का सब्द है जिसका मतलब यह होता है know about past मतलब अपने अपने past को क्या मोली के बच्चो प्यारे बच्चो क्या मोली के past को अपने भूत पूर्ग जो चीज़े हुई है अपने भूत पूर्ग घटनाओं को जाना जाना समझ में आ रहा हो बच्चो प्यारे बच्चो थोड़ा बहुत समझते हो रहा है फिर अगर हिंदी में हमने यह तो देख लिया कि नो अबाउट past को अगर देखें तो थोड़ा सा गौर देखते हैं कि इसका और यह साथिक अर्थ होता है मतलब लिटल मीनी का अगर हम देखें तो यह निश्य था यह निश्य था क्योंकि आरफ में जब इतियास स्टार्ट हुआ हिस्टरी की गढ़ना स्टार्ट हुई तो इसे दो चीजों में, दो हासाओं में यूज होने लगा एक पद में और एक गद में प्यारे बच्चों कमेंट सेक्शन में लिखके बताएंगे कि पद और गद में क्या अंदर है और इस पद और गद में हम बीर गाता, आख समझ रहे होंगे बीर गाता मतलब break history, यानि कि break story जैसे हम बहुत उत्सुप होते हैं ना, हम जाते हैं नानी नानी हमें कहानिया सुना तो नाने मी क्या करते है कोई एक राजा राणी की एक कहानी सुनाती है और उसको हम imagine करते है और उसी की तरह से अपने आपको ढालने की कोसिस करते हैं सेम वैसे ही यहां पर बीर गाता हैं, वो भी हमें एक ऐसी सहसी, मतलब एक ब्रेम श्टोरी सुनाती है, जिससे हमारा जो ब्रक्तित्त है, हमारी जो परस्वनोलिटी है, वो वैसे ही उभर कर आएगा. चलिए यहां तक तो हमें समझने आगए कि उत्सुकता हमें होती हमेसा जानने की कि ऐसे क्यों और ऐसे क्यों हो रा है यही ही बताता है इतिहास अब क्यों बात करतें अब इतिहास का जो विकास हुआ मतलब डेवलबमेंट टीक है यह तीन बर्ड यानिकी सब्दों ब्यादा रेता है यह हमारे हमेसा दिमाग में हमारे माइंड में हमेसा यह चीजे घर करके रहती है कि कैसे हम यहां कैसे यहां हम कब और हम यहां क्यों कैसे कब और क्यों प्यारे बच्चों आती है कि नहीं आती है बते हैं जैसे मैं थोड़ा एक एक जाम्पल बताता हूं एक्जांकेल के तोर पर हम देखें कि हमारे पिताजी मतलब हमारे फादर के फादर के फादर के फादर मतलब इस चैनल के बारे में हम हमेशा जानना चाहते हैं कि ये कौन है और हमारी हमेशा उत्सुपता होती है we are totally curious about it कि कौन है बत्तब हमारा बंश कहां से है कैसे है यह सारे जो वर्ड है वही एक इतिहास को generate करते है बत्तब बात समझ पा रहे होंगी मेरी बात कि कैसे कब और क्यों इन चीजों पहली अधारित होते हैं थोड़ा सा और आगे चलते कि अब हमने ऐसा रहता कि हमारे अभी के जो शिस्टम है जो हमारा तंत्र है आरा जो और तो तो यहंपर दो चीजों की बात होती है कि एडिनिस्टेशन के प्रिशासन कि यहां प्रिशासन क्यों आ गया मतलब आज हमारे इर्द इर्द देखे जाएं तो हम बहुत सारे कानूनों से बहुत रूरें से बंदे हुए यह हमारे सामने कैसे आता है हमने तो इसके बाद दूसरी चीज़ देखते हैं अगर बात करें तो दूसरा आता है को मर्स्य लाइजीशन है कि मतलब व्यापारी करने कि अगर न वह उस्वारिश को देखें दो शब्तों को देखें इन दो सम्तों ने ही, आज की बरतमार में हम जो रह रहे हैं, उसकी उत्पक्ति की थी, मतलब बैपार करने के लिए, आप पुछ नियोंगों का पालन करते हैं, और उसे यहां से बहां ले जाने में, आप अपने संस्कृति को साथ मिले जाते हैं, और उस संस्क्रिती को बिवस्तित कर रहे हैं मतलब to adjustment or your ठीक है to adjust your culture with another territory ठीक है तो हम उस commercialization मतलब व्यपारी करन कर रहे हैं किसके साथ में प्रिशासन के साथ में तो इस तरीके से इतिहास को बड़ावा मिलता है और इतिहास आगे आगे continue चलता है अब इतिहास को अभी ये कलचर ये प्रिशासन ये प्रिपारी करन जरुद के साथ से बदलता है जरुद के साथ से मैं बात करूं कि हमारे साथ में यह आता है कि हमने agriculture हमारा जो देश है हम बात मानते हैं कि हमारा कृषि प्रधान देश है agriculture सौंड देश है वो ऐसा क्यों हो गया बई सोनी की चुडिया कहा जाना वाला देश किरसी प्रधान देश कैसे है अगर मैं गूर्ड की बात कर रहूं तो बैद में हम बहुत जादा थे और आज हम किरसी प्रधान ये सारी जो भी बाते हैं ये जो भी बाते हैं वो सब हमें इतिहास के पन्नों में मिलती हैं रख पहली आपको बताएगा कि कब क्यों और कैसे इतिहास के पन्नों में ये सारी बाते दर्ज हुए और क्यों जरूरी हुआ इतिहाद और इन इतिहाद के पंग्नों को हम देखेंगे किस तरीके से हम देखेंगे एरा के साब से मतलब इनके समयवदी के साब से समयवदी मतलब एरा मतलब टाइप पीरियर की बूल सकते हैं समयकाल टैम पीरियड के अगर मैं बात कर दो तो टैम पीरियड में आप ने इसे तीन भागों में विभाजित किया प्यारबच्चों किस-किस में बात किया एक प्राचीन बारत जिसे अंसेंट इंडिया बोते हैं एंसेंट इंडिया फिर दूसरा काल जो आया उसे हम बोलते हैं मेडेविल इंडिया मतलब मध्यकाली भारत मेडेविल इंडिया इंडिया उसके बाद हम जो देखते हैं वो देखते हैं अपना आधुनिक नितिहास मतलब आधुनिक भारत आधुनिक भारत आधुनिक भारत कह सकते हैं अपने आप में खुद एक सब्चेक्ट है जो बताते हैं कि उस काल में उस काल में क्या क्या हुआ था और हमारे सामने किस चीज की प्रस्तुती करण की जाए जैसे प्राची भारत के और बात क्या नहीं बैसे इसे हम थोड़ा सा दीप में देखेंगी औहौरे अच्छे देखेंगें लेकिन थोड़ा सा ओक्वर्जु देखते हैं कि प्राचीन भालत में हमने चीजों को देखा कि वोग थी जिएăngे हमारे पास आई कैसे समझ गए अब वो चीज़ें जब हमारे पास आ गई तो उन्हें हम एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले गए मतलब एक देस से दूसरे देस हम आए अपने कल्चर के साथ में हमने दूसरे की संस्कृति को भी हमने समझा परखा वो हुआ वारा मद्यकारी भारत मद्यकारी भारत के बाद फिर हमने यह देखा आधुनी की करण कि अगर वो एक कल्चर से मतलब एक संस्कृती से दूसरे देश की संस्कृती में कहे तो क्या हम उस देश में अपनी संस्कृती का उजागर कर सकते हैं हम अपने कल्चर को डेपलब कर सकते हैं और कल्चर को डेपलब करना ही वहां का इतिहास बज़ जाता है मतलब यह कहना हुआ मेरा कि उस देश का उत्पक्ती उस देश की उत्पक्ती जो होती है उसको हमने आधुनिक भारत लेकिन आजुनिक भारत के साथ में जब एक देश बन रहा होगा तो बहुत सारी दिक्टों का सामना किया होगा मतलब यह हुआ कि a country face Mary Huddles तो इन सारी चीजों की जो गढणा होती है इन सारी चीजों की गढणा होती है और हमारे सामने जो चीजें हैं वो कैसे हैं बैधाने बैर दस्तावेजों के साथ मतला बैले डाकुमेंट हम प्राचीन भारत मत्रकारिन भारत या अधुनिक भारत की बात करें तो यह सारे हमें मिलते हैं किसके रूप में बैले डाकुमेंट के रूप में मुझे एक चीज बताईए अगर बैलिट डॉक्मेंट नहीं होंगे बैद दस्तावेज नहीं होंगे तो आप कैसे बोल सकते हो कि प्लासी का युद्ध कभुआ था चाह आप या मैं उस युद्ध में गहते कि कब गांदी जी का जनम हुआ कब गांदी जी भारत आए कब हमने ये लड़ाई लड़ी कब हमने ये लड़ाई लड़ी ये सारी जो डेट है जो दिनांख है वो सारी हमें मिलती है बैलिट डाकुमेंट में ये बताती है उस काल की गड़नाईए तो मैं प्यारे बच्चों समझ सकता हूँ कि आप बहुत अच्चे थे समझ रहे होगे कि भारती इतिहास हमें क्यों जरूरी है और एक एक्जाम मतलब एक एल्योग वो परिक्षा में क्यों पूशता है कि आपको अपने इतिहास के बारे में पता होना चलिए अगर नहीं पता है तो लन बहली आपको बताएगा कि इतिहास कैसे बढ़ते है मेरे इसाब से आपको अभी नीम तो नहीं आ ली होगी और ना नीम आएगी आगे कंटिनू करते हैं से वीडियो को आगे भी देख ज़िए प्यारे बच्चों अभी हमने देखा था कि इतिहास को हम हिस्ट्री को हम बैद दस्ता बेजों के अधार पर मतलब बैलिट डॉकुमेंट के अधार पर पढ़ते हैं और मैंने अभी बताया कि उन बैलिट डॉकुमेंट्स में बैल ड्लइप करें इतिहास कार किस पीरिट को मांते हैं तो इतिहास कार एक छोटे से बात होती है कि उनको गाल 550 परेंट्स क्या हां परेंट्स क्या क्या है य queensen बताईए अगर परेंट्स क्या हूंगा तो मैं आपको कैसे बताऊंगा, यह इस period में हुआ था, यह इस period में हुआ था, तो इनने reference point जो लिया, वो लिया birth of Christ, इतिहास कारों ने birth of Christ, और यह हम सभी जानते हैं, कि जो British government है, मतलब जो British सामराज है, उसने अपना अधिपत्य, बिस्म में कई देशों पर अपना अधिकार जमाया, और आज जो इतिहास की हम गढ़ना पढ़ते हैं, वो British विचारधारों के उपर हम करते हैं, तो इतिहास में अगर birth से पहले, Christ के birth से पहले, अगर हमने कोई भी काल को पढ तो उसे हम कहते हैं, BC, प्यारे बच्चों, गलत मत करना, BC, इसका मतलब होता है, before Christ, before Christ, मतलब आपने हिंदी में भी पढ़ा होगा, एक होगा इसा पूर्व, और दूसा होगा इस भी, तो इसे क्या बोलेंगे प्यारे बच्चों, इस भी बोलेंगे या इसा पूर्व, तो बहुत सही बच्चों, अब जो भी अगर बर्थ के बाद हुआ है, क्रैश्ट के बर्थ के बाद हुआ है, उसे हमने बोला AD, उसे हमने क्या बोला AD, मतलब आफ्टर डैथ बहुत लोग गलती करते हैं, बहुत सारे लोग गलती करते हैं, कि ये AD का मतलब आफ्टर डैथ पढ Domini यह एक Greek word है जिसमें बोला गया है क्या बोला गया है कि Isa मतलब इस भी तो हम इन दो आधारों पर इतिहास की गढ़ना करते हैं कैसे करते हैं? देखते हैं Periodization मतलब Periodization मतलब कालिक गड़ना कालिक गड़ना के साफ से बात करें तो यहाँ पर तीन काल आते हैं हमारे सामने मतलब कह सकते हैं तीन बिसे बस तूबार हमारे पास हैं Subject wise मतलब एक Ancient India प्राचीन भारत जो 750 AD तक था AD अभी हम देखेंगे BC के बाद AD भी आया होगा इसका जो आगरी राजा था Last King वो था हर्सवर्धन यह सारे लोग जानते हैं देन उसके बाद आया था Medieval India जिसको हम बोलते हैं मद्धिकालीन भारत जो 750 AD से लेके 750 AD to 1707 मतलब 1707 AD तक मतलब East V तक रहा और उसके बाद Modern India आदुनिक भारत जिसे हम प्लासी के युदिस से गणना करते हैं जो 1757 से लेके 1947 और यह हम सभी जानते हैं कि हमारा भारत देश 1947 में आजाद हो गया तो थोड़ी सी एक बात करते हैं और यहाँ पर confusion नहीं होना है कि कोई भी इसको मान लेते हैं 0 point अगर मैं इधर बढ़ू अगर मैं यहाँ पर बढ़ू 0 की तरफ तो कैसे अगर मैंने लिख दिया 600 BC तो इसके बाद प्यारे बच्चों क्या आएगा 100 BC और यहाँ उसके बाद 0 और अब हम जो चलते हैं उसमें क्रम दर क्रम चलते हैं मतलब अब 0 है तो उसके बाद क्या आएगा 100 AD और यहाँ उसके बाद क्या आएगा 600 AD मतलब 20 BC जैसे हम बोलते हैं जैसे अभी 2000 है तो हम 2200 AD में रहते हैं ऐसे समझ सकते हैं 20 भी सताबदी में हम रह रहे हैं अब 21 सताबदी चल लेए 2019 तो मैं 2.1980 भी लिख सकता हूँ इतिहासकार में अगर देखें तो हम अपने इतिहासकी गर्णा एक करते हैं क्रोनोलोजी ओडर के उपर यह स्टार्ट होती है 2350 से लेकर 1750 BC तो प्यारे बच्चों आप कन्फ्यूज मत हो ना कि यह 2350 से लेकर मतलब डिक्रीज ओडर में क्यों लिखी है क्योंकि यह BC है जीरो की तरफ प्रोसीड कर रही है यहाँ पर स्टार्ट हुआ था इंडर्स सिबलाइजेशन मैंने आपको क्या बता है प्यारे बच्चों कि बैधानिक दस्तावेजों के साथ हम बाद करेंगे तो सबसे पहले ज से बोलते हैं सिंदू सब्विता अच्छे से देखेंगे सब और इतने से ही आपके एक्जाम में बहुत सारे कोश्चन बनेंगे देखिए इतने से ही मतलब इतने ही पीरिट से ही आपके कितने कोश्चन बनते हैं सिंदू सब्विता के बाद में जब हमें अपना ग्यान हु उसके बाद ये चले गए 1500 से 600 BC, यहाँ पर RN period बोलते हैं इसे, इसे बोलते हैं RN period, अगर RN period की बात करें तो इसे बैदिक period भी बोलते हैं, बैदिक काल, बैदिक काल, बैदिक काल जहां बैदों की बात होती है तो प्यारे बच्चों कमेंट सेक्शन में लिखके बताएंग कि हमारे कितने बैद हैं और सबसे पुराना बैद और सबसे नया बैद कौन सा है इसमें early, early का मतलब होता है पूर्व बैदिक काल, जो 1500 से 1000 BC में स्टार्ट हुआ, फिर उसके बाद लेटर बैदिक काल, जो उत्तर बैदिक काल जिसे बोलते हैं, वो 1000 BC से लेके 600 BC तक रहा अ जब उसके बाद जब 600 BC में बात की, मैं एक chronological order समझा रहा हूँ, इसके बाद इन सबको हम एक एक करके देखेंगे, 600 BC मेटा प्यारे बच्चों से मार करके रख लेना, और ये question आ चुका है कि भारत का सुलिम, या भारत का जो इस्थानांतरित, जिसे transformation is बोलते हैं, वो कौ जहां पर transformation किस चीज कर बोलेंगे, मैंने अभी थोड़ देर पहले समझाया, कि हमने इतिहास को दो गर्णाओं के अधार पर अब समझना चालू किया, एक था administration, और दूसरा था commercialization, मतलब एक ब्यापारिक नेतियों के अधार पर, और दूसरा हमने समझा, किस के अधार पर, प्रसासन के अधार पर, तो यहां पर भी वही हुआ, यहां पर अब जो बेदों को मानते थे, अब वहां पर चीज़े start हो गए, थोड़ा सा political nature आ गया, मतलब थोड़ा से political changes हुए, मतलब कह सकते हैं, यहां पर state formation, मतलब यहां पर जनपद बनना start हो गए, तो ब्यारे बच् comment section में लिखे बताईएगा, कि district में रहते हैं उसे हिंदी में क्या बोलते हैं, जितने समझ रहे हैं जिला, तो जिला नहीं बोलते हैं, जिला उर्दू का सब्द है, हम बोलते हैं जनपद, तो यहां पर 16 जनपद हुए, उसके बाद अगर religion की बात करें, अरे धर्न, धर्म क अधार पर तो बहुत सारा लोकसभा, राजिसिवा में बहुत बाते हो रही हैं, तो थोड़ा सा आयने में जहक कर देखते हैं, कि हुआ क्या, कि यहां पर religion की अधार पर दो चीज़े आएं, और इनका नाम तो अभी भी आया, थोड़ा सा current में आई है, CAA Bill, Citizenship Amendment Act, मतलब ना और जो किसका नाम कहला है, बुद्ध और जैन, यहां से दो धर्म तूटे, वो कौन से थे, बुद्ध और जैन, मतलब अब बेदों को ना मानने, इन्होंने बेदों को तृसकार किया कि हम बेदों की policy नहीं मानेंगे, हमें अपना religion बनाना है, मतलब पहले बुद्ध आये दैन उसके बाद जैन आये, जिन्होंने बुद्ध की भावनाओं को नहीं समझा, वो जैन बन गए, अब 600 अब इसके बाद क्या होता है, अब आपको तो पता है कि political regions आ गए, तो political region में क्या हुआ, कि यहां पर अब हर ब्यक्ती को, प्रति ब्यक्ती स्वतंतरता प्राप्त ह हुई, कि वो अपने जन्पत को बना सकता है, वो किसी भी culture को follow कर सकता है, ठीक है, यहां पर बात देखते हैं, 600 BC से लेके 25 BC की बाद, मतलब इस period में, इस समयकाल में एक सामराज हुआ, भारत बरसा सबसे पहला सामराज, जिसको हम बोलते हैं, मगद Empire, मतलब मगद सामराज जो कमेंट सेक्सन बताएंगे, कि मगद सामराज किस था अपनाय?, किस ने की, यहस, यहस, बहुत बड़िया, इसे बोलते हैं नंद बंस भी, इसे बोलते हैं नंद बंस भी, बहुत बड़िया, आगे आते हैं, मौरे, लगाइए अपने पीछे मौरे, ओखुस होईए, कि हम हमारी उत्पत्ति यहां सोई हमारी उत्पत्ति देखे कितने हम पुराने हैं हम बंसज हैं भई मौरे जी हैं तो बंसज हैं देखते हैं यहां पर चली एक बंदे ने चाल जिसको बोलते हैं चालक के नीती चालक के नीती बात समस्ते हैं चालक के नीती क्या, एक पंडित ने एक सूद्र को बनाया राजा, कि वो धोका नहीं देगा मेरी बातों को बुरा मत मानिएगा, थोड़ा सा इतिहास के आइनेम देखते हैं चालक के नेक नीती बनाई, पहले चालक मगद एमपैर में हुआ करते थे, अब उन्हों को बाहर निकाल दिया, और ये उन्हें बरदास नहीं हुआ, उन्होंने एक टीले पे बैटे हुए एक बच्चे को देखा, और समझ गए, ये बच्चा बनेगा अगला राजा, अगला स तो देखते हैं, उन्होंने मौरेन एमपैर खड़ा किया, ये तो सभी जानते हैं कि मौरेन एमपैर बना, मौरे समराज और बहुती बिभिद और बहुती बिस्तरत, मतलब हैवी एमपैर, जिसका कौन था उजागर, आप एक बास समझ सकते हैं, ये वही था, चानक जो चलाने वाला कोई और था, तो मौरेन पीरियट की बात के ने, तो यहाँ पर एक नाम आता है, चंदरगुप्त मौरे का, आपने सबने सुना होगा, मैं आपको ये चीज नहीं बता हूँगा कि चंदरगुप्त मौरे कौन थे, आप समझ गए होंगे, मौरे एमपैर के तक था, अब बात करते हैं, पोस्ट मौरेन पीरियड की, इनके काल में भी बहुत सारे फॉर्नर्स आये थे, आपने सुना होगा सैलुकस को, सुना होगा सैलुकस को, सैलुकस की लड़की कौन बेटी, प्यारी हेलेना, हेलेना आंटी हमारी और भी है, हमारे सलमान खान जी क मम्मी जी, उनकी नाम पर भी, इनका नाम था, सैलुकस दी का, लड़की का, और बोती हेलेना, उनकी साधी करी गई, किसके साथ, चंदकुप्त मौरे के साथ, वो एक नीती थी, वो एक नीती थी, कि बाहर के लोग भारत में आए, फिर उसके बाद, पोस्ट मौरियन पीरिय अब क्यों नहीं आएंगे, तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर एक हुआ समराट असोक, नाम से ही किलियर है, कि असोका, एक छोटी सी बात देखते हैं, कि चंदकुप्त मौरे ने जैन धरम को फॉलो किया, चंदकुप्त मौरे ने जैन धरम को फॉलो किया, तो प्यारे ब बेटा था जिसका नाम था बिंदुसार, उसने भी जैन धरम को फॉलो नहीं किया, मतलब जैन धरम का अनुसरन नहीं किया, उसने किसका किया, कमिंट सेक्षन में बताई, थोड़ा सा इंट्रिस्ट आ रहा है, अब तो नीद नहीं आ रही होगी, इतिहास पढ़ने में, कैसे जाएगी, लर्न बैली जो आ गया ना, अब इसलिए, अब बाद करते हैं, किंग असोका, किंग असोका तो समझ सकते हैं, इसकी बात बहुत हैं लोगों के जहन में, कि किंग असोका ने सो लोगों को मार दिया, वहीं क्यों नहीं मारेगा, एक अकिलोता ही, पूरे भारत लेकिन एक ही चीज नहीं जीत पाया, जिसका नाम था कलिंग, बच्चो प्यारे बच्चो क्या बोलते हैं, कलिंग, जिसे उतकल भी बोलते हैं, और आज के टैम पर उडिसा भी बोलते हैं, प्यारे बच्चो क्या बोलते हैं, उडिसा, ये उसी रीजन को नहीं जीत पाया, और आपको पता होने चाहिए प्यारे बच्चो सारी लडाईया तो एक ही बज़े से हुई है दिल असोक का दिल था बहां पे समझ गयोंगे प्यारे बच्चो फिर बहां पर तो लडाईया हुई असोक ने हार मानी और आपने इन्होंने धर्मतरण कर लिया और बुद्ध धर्म को फॉलो किया देन उसके बाद अगर हम देखें कि उसके बाद जो आए वो गुप्त डैनस्टी आई ये डिकलाइन हुआ मतलब ये 150 BC से लेके 250 AD तक चला अरे वह BC to AD मतलब यहां से यहां तक आ गए हम transformation हो गए हमारा कब हुआ ये question आ चुका है कि कब कब ईसा पूर्ब इस भी में convert हुआ ये हुआ पोस्ट मौरियन पीरियड मतलब उत्तर मौरियन काल में देन उसके बाद कुप्त डैनस्टी आई इसको हम सुरनिम काल बोलते हैं जिस टेम भारत को 319 से लेके 550 AD तक अब हम जो बात करेंगे वो सारी AD में मतलब ECB में बात करेंगे मतलब कह सकता हूं में इसको 319 से लेके 550 ECB अब यहाँ पर जो इसके संस्थापक थे इसके founder थे वो स्री गुप्त बच्चो बहुत प्यारे बच्चो यह कुशन बहुत आता है कि गुप्त डाइनस्थी के कौन संस्थापक थे कौन founder थे तो कौन थे प्यारे बच्चो स्री गुप्त देन उसके बाद जब यह decline हुआ तो यहाँ पर पोस्ट गुप्त पीरियड मतलब गुप्त तरकाल बना और गुप्त तरकाल 550 EZB से लेके 750 EZB तक बना तब बेटा यह कन्नौज कहलाया प्यारे बच्चो थोड़ा से यह बताएए महाकालियस्वर मंदिर कहां पर है प्यारे बच्चो यह बताएए यह आता है कि सर मैंने सुना है मा कालिस्टवर मंदिर तो बिल्कुल पॉइंट पर है सेंटर पे आप गहे थे न आपने सतय पे तो प्रतवी के घड़े हो जहां से पेन गरा दो सेंटर पॉइंट मिल जाएगा तो दिमाग से पहले यह निकालो बिल्कुल निकालो ठीक है कोश्टन गलत होते है कन्नाज यह बनी कैपिटल यह बनी राजधानी तो बहुत अच्छी सी बात यह आती है कि कन्नाज कब राजधानी बनी भारत में किस काल में बनी तो बेटा कौन से काल में बनी गुप्त काल में यह तक chronological order में पढ़ रहे हैं हम खाली विबरन देख रहे हैं सार देख रहे हैं कैसा हुआ उससे इतने सारे question बह लर्न बैली वह आपने तो आँखे खोल दी हमारी हमें नींद आती थी इतिहास पढ़ने में अब नहीं आएगी सर देखिए उसके बाद क्या हुआ जब 750 से लेके 1000 AD आया और यहां पर बहरी ताकतों का समायोजन हुआ बहरी ताकतों का समायोजन हुआ चंगेज खां सिकंदर महान यह सारे यहां के नहीं थे यह सारे बहर के थे मंगोलिया के चंगेज खां और Ottoman Empire का सासक सिकंदर महान यह बहुत बड़े बर्चस में चल रहे थे और इनके सामने हमारा जो भारत देश था वो बहुत छोटा सा टेरिटरी था इनके लिए हमें डर था और हुआ क्या उस डर के कारण ही यहां पर अंदर में भी बहुत कुछ हो रहा था क्या हो रहा था यहां पर लडाई हो रही थी कि हमें अपना अपना राज चाहिए हमें अपना अपना राज चाहिए राज कैसा चाहिए गुर्जरा प्रतिहारा गुर्जरा पृतिहारा नाम से के लिए रहे जो आज चंबल की घाटी है उसके भीहड इसका सबूत है कि गुर्जर पृतिहारा बहाँ पर थी ये बही का रीजन है बही का रीजन है मद्ध भारत का ही रीजन है मतलब मद्ध भारत के रीजन गुर्जर पृतिहारा गुर्जर जो आज मिलते हैं बंसज है प्रणाम कीजिए नगवट पृतम संस्थापत थे इस बंस के उसके बाद पाला बंस उसके बाद पाला बंस ये ब इंगोल बोलते हो, बंगाल, यह बहां के राजा हुए, अब देखा जाए, अब भारत को अलग-अलग हिस्तों में तोड़ा जा रहा है, भारत को अलग-अलग राज्यों में तोड़ा जा रहा है, मैंने पहली बताया, कि यहां पर पॉलिटिकल रिफॉर्म्स हो रहे हैं, यह संस्था पर कोशन आ चुका ये अंसेंट इंडिया से बहुत कोशन आते हैं, मेडिवल इंडिया से बहुत कोशन आते हैं, दिमाग में एक छोटी सी बात हो, तो मॉडरन इंडिया से कोशन कम बनते हैं जो चीज आपको आती है ना वो एक्जामनर को पता है जो आपको नहीं आती है न वो एक्जामनर को बहुत अच्छे से बता है सर जीयस नहीं होती है सब हो जाते हैं हमसे जीयस नहीं होती है इसलिए नहीं होती है पढ़ते कहा हो अब पढ़ो खुस हो जाओ लर्न बेली लाना आपके लिए खुसो, चलो, इसके बाद देखते हैं राश्ट कुता बंस, राश्ट कुता बंस देखते हैं और ये बना महराष्टरा, जैम महराष्टरा, बोलते हैं न, दिमाग से निकाल दीजे, महराष्टरा जो उपज है, वो मराठो की है, गलत, अभी नहीं अभी नहीं इसके बाद महराश्ट्रा जो थी राष्ट कुता बंस और यहां पर एक व्यक्ति थे डंती दुर्गा दंती दुर्गा वो संस्थाबकते बेटा बहुत अच्छा कुश्चन है अब बता देना प्रॉब्लम कहां कहां होंगी सोचिये यहीं से पता चल गया होगा कि आगाज ऐसा है नहीं अंजाम क्या अंजाम दोड़ना होता है अंजाम दोड़ना बोलेंगे आगे कैसा होगा ठीक है दंती दुर्गा इसके संस्थाबकते दैन उसके बाद आए इसका पीरियट 750 से लेके 1000 AD अब दिमामी बच्चों के आ रहोगा बहुत उतल पुतल बच्री होगी कि सर मुहम्मद गौरी कब आएगा आएगा ना अटैक किया था था ना छोड़ कैसे देंगे आएगा पहले हम अपने बारों में तो देख लें कि हमारे बारों ने भी क्य करा बेफालतु में हम दूसरों को जिम्मेदार ठहराते हैं कि उसने करा तब इतना तोड़ों के तो दूसरा लूटेगा ना देखिए 900 से लेके 1180 ये रहा राजपूतों का काल राजपूतों का काल और महराना परताब का नाम हर कोई जानता है मौम्मद गौरी की दास्तान में और उनके इतिहास में अंतर है ना वो समानता हो जाएगी हम थोड़ा सा अलग बताएंगे राजपूत के पहले तो कमेंट सेक्शन में लिखके बताईए गूगल में फाइंड आट कीजे की संस्थापक कौन थे पसी न छूट जाएंगे गूगल जाबाब भी देना बं जाएगा की कौन होगा आगे देखते रहें